Hello students, welcome to channel Agriterms Objective Agriculture Book Doctor Sr Kantwa Agronomy mcq series part-3. आज की वीडियो में हम पार्ट 3 करेंगे Agronomy mcq series का। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको एक क्वेश्चन पूछा था, first irrigation to the wheat crop should be given at, तो इसका आपको कमेंट में आंसर बताना था। सो इसका राइट आंसर मैं आज की इस वीडियो में लेके आया हूँ। इसका राइट आंसर है option number A, C R I stage. C R I stage का मतलब होता है क्राउन रूट इनिशिएशन। जिस टाइम पे व्हीट क्रॉप में क्राउन रूट इनिशिएट होते हैं उस टाइम पे हम फर्स्ट इरिगेशन देते हैं व्हीट क्रॉप को। क्वेश्चन नंबर 62, हमने अभी तक 61 question doctor Sr Kantwa book के कर लिए हैं। ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट है agriculture competitive exams के लिए। सो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 62 के साथ। Phalaris minor in wheat can be controlled by using. हमारे पास चार ऑप्शन है, इसमें से हमने बताना है किसका यूज़ करके हम फेलारस माइनर को कंट्रोल कर पाएंगे व्हीट में। फेलारस माइनर एक वीड है जो व्हीट के साथ उगता है। सो गाइज इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आइसोप्रोट्यूरोन। चलते क्वेश्चन नंबर 63, इसमें पूछता है test weight of Phalaris minor is. चार ऑप्शन है, तो हमें बताना है क्या है test weight of Phalaris minor. जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया हुआ है, अगर आपने नहीं देखी है तो आपको एंड स्क्रीन पे मिल जाएगी या लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेस्ट वेट होता है weight of 1000 seeds. So Phalaris minor का टेस्ट वेट कितना होता है, इसका करेक्ट आंसर है option number A, 2 gram. Question number 64, directorate of wheat research located at. चार ऑप्शन है, हमें बताना है directorate of wheat research located कहाँ पर है। Option number C correct answer है, करनाल पे क्या है directorate of wheat research station located है। Question number 65, the scientific name of noble cane is. Noble cane का साइंटिफिक नेम क्या है वो आपको देखना है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, एस का मीनिंग इसमें सचरम है, तो चार ऑप्शन में से करेक्ट आंसर है हमारा option number A, Saccharum officinarum. 66, question number 66 में पूछता है Saccharum officinarum is a native of. चार ऑप्शन है हमारे पास, तो हमने चार ऑप्शन में से आंसर बताना है। इसका करेक्ट आंसर रहेगा न्यू गाइनी। न्यू गाइनी क्या है, नेटिव है, सचरम ऑफिशिनेरम नेटिव है न्यू गाइनी का। ये करेक्ट आंसर था। अब चलते हैं question number 67, which state has the highest productivity in sugar cane is. कौन सी स्टेट है जिसकी हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी है शुगर केन में? तो चार ऑप्शन है, इसमें से आपको करेक्ट आंसर देखना है। So correct answer of this question option number D, Tamil Nadu.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which state has the largest acreage and highest production of sugar cane in country? चार ऑप्शन है, आपको करेक्ट आंसर बताना है। करेक्ट आंसर है option number C UP, Uttar Pradesh. Question number 69, which of the following roots are of type permanent on sugar cane sets? Sets का मतलब कटिंग होता है जिसके थ्रू हम क्या करेंगे, शुगर केन की रिजनरेशन करेंगे। तो यहाँ पे पूछा हुआ है कौन सी रूट जो है शुगर केन के सेट में से परमानेंट होती है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट आंसर है शूट रूट्स, शुगर केन के सेट्स में से निकलती हैं। अब बताना है हमें क्वेश्चन नंबर 70 में the inflorescence of sugar cane is known. Sugar cane के इन्फ्लोरेसेंस को क्या बोलते हैं? चार ऑप्शन है हमारे पास, तो इसमें से हमें डिसाइड करना है। प्रीवियस वीडियो में हमने इन्फ्लोरेसेंस ऑफ व्हीट भी कर लिया है, इन्फ्लोरेसेंस ऑफ राइस भी कर लिया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख सकते हो या प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हो। तो इसमें जो इन्फ्लोरेसेंस पूछा है शुगर केन का, इसका करेक्ट आंसर है option number A, option number D, sorry ये ऑप्शन नंबर ए होना था, arrow. This is correct answer and it is inflorescence of sugar cane. Sugar cane के इन्फ्लोरेसेंस को एरो बोलते हैं। Question number 71, the best suited temperature for sugar cane growth lie between. Sugar cane की अच्छी ग्रोथ के लिए क्या टेम्परेचर रेंज होनी चाहिए? चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से हमें करेक्ट आंसर देखना है। सो करेक्ट आंसर है इसका option number C 26 degree Celsius to 32 degree Celsius, ये टेम्परेचर रेंज है best growth of sugar cane crop. Question number 72, A I C R P on sugar cane was started in. A I C R P का मतलब है all India coordinated research project. तो शुगर केन पर कब स्टार्ट हुआ था ये, वो हमने बताना है। चार ऑप्शन है आपके पास। सो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका देखते हैं। Correct answer of this question is option number C 1972-71। Now question number 73, इसमें पूछता है Adhsali sugar cane is planted in. Adhsali sugar cane कब प्लांट किया जाता है? चार ऑप्शन आपके पास है। सो करेक्ट आंसर हमने देखना है। Option number A, B, C and D. इसमें से करेक्ट आंसर है option number A, July to August में हम क्या करते हैं, इसको अधसाली शुगर केन को प्लांट करते हैं, जुलाई टू अगस्त।
Now moving to the next question, question number 74, the top portion of sugar cane should be selected for seed purpose because bud tissue are rich in. हमने बताना है शुगर केन के जो बड टिश्यू हैं वो किसमें रिच होते हैं। चार ऑप्शन है A B C and D. इसमें करेक्ट आंसर है option number B glucose. Glucose में रिच होता है जो हमारे पास शुगर केन है, शुगर केन का बड, उसी का यूज़ करते हैं हम सीड के लिए। ऑप्शन क्वेश्चन है 75, ये क्या बोल रहा है कि which element is essential for sugar translocation in sugar cane. आपके पास अगर शुगर केन का प्लांट है, उस शुगर केन के प्लांट में शुगर ट्रांसलोकेट करने के लिए, शुगर को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए किस एलिमेंट की हेल्प चाहिए होती है, कौन सा एलिमेंट हेल्पफुल होता है। चार option A B C and D है। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसका है के, के मीन्स पोटाशियम। इस एलिमेंट की ज़रूरत होती है शुगर केन को शुगर ट्रांसलोकेट करने के लिए। So correct answer is potassium, that is option number B. Question number 76 पूछता है which growth stage of sugar cane is critical for irrigation. कौन सा ग्रोथ स्टेज शुगर केन का क्रिटिकल होता है इरिगेशन के लिए। चार ऑप्शन है A B C and D. So क्या बताना है कि क्रिटिकल कौन सी ग्रोथ स्टेज है जो क्रिटिकल होगी इरिगेशन के लिए शुगर केन, शुगर केन में। सो करेक्ट आंसर है इसका option number C formative stage. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 77 बोलता है most critical weed competition period is up to dash months after transplanting in sugar cane is. Sugar cane transplanting के बाद जो, अ, क्रिटिकल वीड कंपटीशन होता है वो कितने महीने तक चलता है। चार ऑप्शन है A B C and D. तो आपने बताना है correct answer. Correct answer is option number B, that is 4। तो 4 मंथ्स तक क्या रहता है, वीड के बीच में क्रिटिकल कंपटीशन रहता है शुगर केन ट्रांसप्लांट करने के बाद। तो अब देखते हैं question number 78, most common herbicide used for weed control in sugar cane is या आर। तो ये तीनों आप देख सकते हो, ये हर्बिसाइड्स ही है, वीड, अ, कंट्रोल के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो शुगर केन के लिए मोस्ट कॉमन हर्बिसाइड यही तीन यूज़ होते हैं। सो यहाँ से ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर है, that is option number D, all of these.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number 79, most serious disease of sugar cane is. Sugar cane की सीरियस डिजीज को क्या कहते हैं? कौन सी डिजीज है जो शुगर केन में ज़्यादा लगती है? चार ऑप्शन में है और चार ऑप्शन में हमें बताना है इसकी सीरियस डिजीज क्या है। A, B, C and D. तो इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है option number B, red rot. This is the correct answer. ये क्या है? शुगर केन की सीरियस डिजीज है रेड रॉट। अब देखते हैं question number 80, how many sets are needed to plant 1 hectare of sugar cane. जैसा कि मैंने बोला सेट्स का मीनिंग क्या है? कटिंग। कटिंग जिसको हम क्या करेंगे, सॉइल में लगाएँगे ताकि शुगर केन का प्लांट रीजनरेट हो, उससे फिर रूट्स वगैरह निकलेगी, फिर वो बड़ा होगा। इसकी जो रूट मैंने बोला उसको शूट रूट बोलते हैं। तो क्वेश्चन ने पूछा कितने कटिंग यानी सेट्स की नीड होगी अगर मुझे 1 हेक्टेयर एरिया में शुगर केन लगाना है, तो उसके लिए कितने सेट्स की नीड है। ऑप्शन ए है, बी है, सी है, डी है। करेक्ट आंसर है इसका option number B, 35,000 to 40,000। Now moving to the next question, question number 81, trench method of sugarcane planting is used in. Trench method जो है शुगर केन प्लांटिंग का वो कहाँ पर यूज़ किया जाता है? तो चार ऑप्शन है A, B, C and D. So what is the correct answer? Correct answer is coastal area में शुगर केन प्लांटिंग के लिए ट्रेंच मेथड का यूज़ करते हैं। Question number 82, with too much increase in nitrogen application sugar content in juice is. अगर हम ज़्यादा नाइट्रोजन अप्लाई करेंगे तो शुगर कंटेंट में क्या असर पड़ेगा, शुगर कंटेंट जूस का कैसा रहेगा? ऑप्शन नंबर ए है, बी है, सी है, डी है। So what is the correct answer? Correct answer is option number A, decreased. यानी जैसे ओवर नाइट्रोजन अप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, जूस में शुगर कंटेंट कम हो जाएगा शुगर केन के ज़्यादा नाइट्रोजन एप्लीकेशन से। Question number 83, Aprecania melanoleuca is a parasitoid effective against, किसके अगेंस्ट ये इफेक्टिव होगा? चार ऑप्शन है A, B, C and D. So right answer है इसका option number C, sugar cane pyrilla के अगेंस्ट ये इफेक्टिव होता है ये पैरासाइट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 84, which one of the following food grain is most coarse? चार ऑप्शन है A, B, C and D. So what is the right answer? What is the correct answer? Option number D, Paspalum Saccharum biculatum. This is the correct answer. 85 इस क्वेश्चन में पूछते हैं contribution of fiag leaf in photosynthesis is about. कितना कंट्रीब्यूशन फियाग लीफ का फोटोसिंथेसिस में है? Option number A, option number B, option number C, option number D. So what is the correct answer? Correct answer is option number A, 52% contribution रहता है फियाज लीफ का फोटोसिंथेसिस में। Now question number 86, which one of the following crops is most sensitive to both excess moisture and drought? Excess moisture and drought के लिए कौन सी क्रॉप मोस्ट सेंसिटिव रहती हैं? चार ऑप्शन है, option number A, option number B, option number C and option number D. So correct answer for this question is option number B, that is maize. Maize is the crop जो क्या है मोस्ट सेंसिटिव है मॉइस्चर के लिए भी और ड्रॉट के लिए भी। So correct answer is maize. अब आता है क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 में है atrazine used as an anti transpirant. Anti transpirant यानी पानी की जो ट्रांसपायरेशन होता है, पानी आउट ऑफ प्लांट निकलता है, उसको रोकना। तो जब अट्राजिन यूज्ड होगा एज एन एंटी ट्रांसपायरेंट तो प्लांट पे क्या असर पड़ेगा? चार ऑप्शन है, option number A, option number B, option number C, option number D. तो आपने डिसाइड करना है इसका करेक्ट आंसर क्या है। मुझे लगता है correct answer of this question option number C, ये इफेक्ट करता है closing and opening of stomata. जब हम अट्राजिन को एंटी ट्रांसपायरेंट के रूप में यूज़ करते हैं तो क्या करेगा इफेक्ट ये प्लांट में, closing and opening of stomata. Question number 88, which one of the following pair of weeds and crops is not correctly matched. एक तरफ यहाँ पे वीड्स दिए हुए हैं, एक तरफ यहाँ पे क्रॉप्स दी हुई है। हमने देखना है कौन सा इसमें करेक्टली मैच नहीं हुआ है। ध्यान से देखने पर यहाँ पे दिख रहा है correct answer of this question is option number C, typhae belongs to sugar cane. ये इनकरेक्ट ऑप्शन है, हमने इनकरेक्ट ऑप्शन ही फाइंड आउट करना था, करना था तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी आ गया, typhae sugar cane. Question number 89, which one of the following is mycoherbicide? चार ऑप्शन है, option number A, option number B, option number C, option number D. So what is the correct answer? This correct answer is caligo.
देखते हैं question number 90, which one of the following crop rotation is best for maintaining soil fertility. अगर सॉइल फर्टिलिटी मेंटेन करनी है उसके लिए कौन सी क्रॉप रोटेशन हेल्पफुल रहेगी? हमारे पास चार ऑप्शन है, A, option number B, option number C, option number D. So what is the correct answer is, correct answer is soybean, wheat, green gram. जब इस तरह का क्रॉप रोटेशन होगा तो इस तरह के क्रॉप रोटेशन से क्या हो जाएगा, सॉइल फर्टिलिटी हम सॉइल की मेंटेन कर पाएँगे जब सोयाबीन, व्हीट, ग्रीन ग्राम की क्रॉप रोटेशन हो। I hope you are clear with all MCQs. अगर आपका कोई भी डाउट रहता है, कोई भी क्वेश्चन रहता है तो आप बिना दिक्कत के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, ये आपने आंसर करना है कमेंट बॉक्स में। That is question number 91। इसमें क्या पूछा हुआ है, productivity of an intercrop per unit area of ground compared with that expected from sole crop sown in the same proportion is termed as. तो इसको क्या बोलते हैं, ये आपने रिसर्च करके कहीं से ढूंढ करके बताना है कमेंट सेक्शन में। अगर आपका कोई डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। I will definitely reply to your questions and doubts. This, this is Agriterms helpful for IBPS AFO and other agriculture competitive exam. And subscribe, uh, for channel for more updates and thanks for watching.